सभी दोस्तों को नमस्कार। दोस्तों आपका इस प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। आज हम लोग Mahatma Gandhi institute for civil services द्वारा संचालित की जा रही टेस्ट सीरीज का कंप्लीटली डिस्कस करेंगे। आपको बता दें कि यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं वो आपके MPPSC के अलावा जितने भी मध्य प्रदेश के एग्जाम होंगे, साथ ही साथ आपके इंडिया लेवल के जितने भी एग्जाम होंगे उन सभी के लिए जहाँ पे आपका स्टैटिक जीके, करंट, इनसे जो भी क्वेश्चन आपके बनते हैं और आते हैं तो वहाँ के लिए ये क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। सो आप लोग इन क्वेश्चनों को बड़े ध्यान से पढ़ें, एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और आपको बता दें कि कुछ अनवांटेड मैसेज भेज दिए गए थे जिनमें आपको ध्यान रखना है कि सामने वाले की अपना सामने वाले के अच्छे गुणों को आप एक्सेप्ट करें। हर एक इंसान में बुरे गुण होते हैं, इंसान हूँ, मुझसे भी गलती हो जाती है, तो उसके लिए आपसे मैं क्षमा मांगना चाहता हूं। लेकिन आप लोग जो अनवांटेड मैसेज कर देते हैं ना, यहाँ तक कि बच्चों द्वारा मैसेज किया गया कि सर आप गांजा पी के पढ़ाते हैं, सर आप दारू पी के पढ़ाते हैं। इसके अलावा मैसेज किया गया कि सर आप सो के पढ़ाते हैं, सो लिया कीजिए बाद में पढ़ाइए। दोस्तों जो भी आप लोग क्लास ले रहे हैं ना, आपको भी पता होगा कि पढ़ा रहे हैं, यदि आपके सामने पढ़ा रहे हैं ना तो आप समझिए कि इतनी क्लास, यही नहीं मेरी ऑफलाइन भी क्लास रहती है, और हर एक आदमी यदि 12 से 14 घंटे काम कर रहा है तो कहीं ना कहीं थकान महसूस होगी। आप भी यदि एक घंटे लगातार बोलेंगे और पढ़ भी रहे होंगे तो आप देखेंगे कि आपको ऑटोमेटिक जौहाई जैसे शब्द जो आपने प्रयोग किया था वो आने लगेगी। तो इसको आप समझिए, आपके साथ ही नहीं सबके साथ, हमारे साथ भी यही होता है तो आपके साथ भी होता होगा। तो आशा है कि आगे से आप लोग ऐसा कमेंट नहीं करेंगे जो आपको यदि अच्छा ना लगेगा तो समझिए कि सामने वाले को भी अच्छा ना लगेगा। बाकी आप इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बिल्कुल स्वतंत्र हैं, कुछ भी आप मैसेज कर सकते हैं, वो आपकी समझ है। देखेंगे कि हमारे कौन-कौन से क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं। इससे पहले दोस्तों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, इस सेशन को, क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जैसा कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हमारा यह रहा फर्स्ट क्वेश्चन। पहला, पहला गुप्त शासन शासक जिसने सिक्के जारी किए थे कौन थे? और यह आपका शासक था चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम यह पहला शासक था जिसने रजत चांदी, किसकी? रजत चांदी के सिक्के इसने क्या किए थे? प्रचलित किए थे या चलवाए हुए थे।
राइट। अब यदि हम चंद्रगुप्त के बारे में बात करें तो चंद्रगुप्त का जो विवाह हुआ था वो हुआ था कुमार देवी से। कुमार देवी से इसका विवाह हुआ था और इसने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभाष्य के लेखक पतंजलि समकालीन थे। जो महाभाष्य के लेखक तो आपके पतंजलि थे, लेकिन वो किसके समकालीन थे ये आपको बताना है। और ये जो समकालीन थे वो थे पुष्यमित्र शुंग के। पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे और पतंजलि द्वारा पाणिनि के अष्टाध्यायी व्याकरण ग्रंथ पर महाभाष्य लिखा गया था। ये आपको महाभाष्य के बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मद्रास के रैयतबाड़ी बंदोबस्त से कौन संबंधित रहा था? और इससे जो संबंधित रहा था वो रहा था आपका मुनरो। मुनरो इससे संबंधित रहा था। यदि हम बात करें कि रैयतबाड़ी भूमि कर व्यवस्था को कब से लागू किया गया था, तो सत्रह सौ बानवे से। सत्रह सौ बानवे से मद्रास के बा-, बारामहल जिले में लागू किया गया था। इसमें इस मतलब इस कहा जाए रैयतबाड़ी बंदोबस्त व्यवस्था थी, इसके अंतर्गत पंजीकृत भूमिदार भूमि का स्वामी होता था जो सरकार को लगान देने के लिए उत्तरदायी होता था। यदि हम बात करें आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1928 में। 1928 आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। जो आपका हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन था, इसके जो प्रमुख, इसके जो प्रमुख कहा जाए तो क्रांतिकारी थे वो थे आपके चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह जैसे लोगों ने इस संगठन, इस स्वतंत्र संगठन की स्थापना की थी। कहाँ की गई थी आपसे भी पूछा जा सकता है, तो इसकी स्थापना 1928 में नागपुर में, नागपुर में की गई थी। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जिस एक शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी वह था, वह कौन था शासक, ये आपको बताना है। और वह शासक था आपका शाह आलम द्वितीय। शाह आलम द्वितीय था जो 12 अगस्त, 12 अगस्त 1765 को, 12 अगस्त 1765 को इसने कहा जाए तो शाह आलम द्वितीय ने लॉर्ड कर्जन, कौन थे, लॉर्ड जग-, लॉर्ड कर्जन क्लाइव के माध्यम से इलाहाबाद की, की संधि जो हुई थी उसमें बिहार, उड़ीसा व बंगाल की दीवानी अंग्रेजों को सौंप दी थी। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 6 नंबर का, पारिस्थितिक तंत्र में उच्च पोषण स्तर प्राप्त है। अब इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सर्वाहारी को, सर्वाहारी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसे उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त है।
जो सर्वाहारी होते हैं ना, वो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के भोजन करते हैं, इसीलिए इसे पोषण का उच्च स्तर प्राप्त है। आगे की हम बात करेंगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर का, कोणधारी वन नहीं पाए जाते। जो कोणधारी वन है वो नहीं पाए जाते, और वो नहीं पाए जाते हैं आपके ओमेजोनिया में। ओमेजोनिया में कोणधारी वन नहीं पाए जाते। यदि कोणधारी जो वन है ओमेजोनिया में, तो वो उत्तरी अक्षांश कहा जाए तो 50 डिग्री 70, उत्तरी 50 डिग्री से लेकर 70 डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य स्थित यह उत्तरी अमेरिका जो आपका नॉर्थ, नॉर्थ अमेरिका है, अमेरिका के उत्तरी अमेरिका तथा यूरेशिया के उत्तरी भाग में ये स्थान यानी कोणधार, कोणधारी वन पाए जाते हैं। साथ ही साथ आपका कनाडा, स्वीडन, फिनलैंड, रूस के बाल्टिक क्षेत्र तथा भूमध्य सॉरी मध्य पूर्वी साइबेरिया में भी यह कोणधारी वन पाए जाते हैं, जिन्हें टैगा वनस्पति, यहाँ टैगा वनस्पति भी पाई जाती है, तो टैगा वनस्पति से कहते हैं। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन, तो एंटीसोल क्या है? एंटीसोल क्या है आपको कमेंट करके बताना है। और एंटीसोल जो है आपका ना, यह एक प्रकार की जलोढ़ मिट्टी है। एंटीसोल एक प्रकार की जलोढ़ मिट्टी है। कैसे आप समझिएगा, जो नव, नव विकसित जो नई नई मिट्टी होती है, जो बिना किसी प्राकृतिक संस्तर वाली मृदा होती है, उसे एंटीसोल कहा जाता है। इस प्रकार के लक्षण भारत में जलोढ़ मिट्टी में पाए जाते हैं और ये मृदाएं विभिन्न प्रकार के जलवायु प्रदेशों में पाई जाती हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेशिया और सुमात्रा को जो जल डमरू मध्य अलग करता है वह है, और यह आपका जो जल डमरू मध्य अलग करता है वो है आपका मलक्का जल डमरू मध्य। मलक्का जल डमरू मध्य। यदि हम मलक्का जल डमरू मध्य की बात करें तो किसके बीच स्थित है आपका? मलेशिया और सुमात्रा के बीच। यदि आप देखेंगे तो इधर साइड आपका, इधर साइड आपका हो जाता है मलक्का, आपका ईस्ट साइड, और बेर्थ, बेर्थ साइड आपका हो जाता है सुमात्रा, और इनके मध्य आपका जलडमरू मध्य स्थित है। इसे आप ध्यान से देख लीजिए। अब यहाँ पे आप पूछेंगे कि सर हमें ये भी बताइए कि बोरिंग, बेरिंग जो जलडमरू मध्य है वो किसके किसके बीच स्थित है, तो यह स्थित है आपका एशिया व उत्तरी अमेरिका को, यह दोनों मतलब बीच में स्थित है, जो इन दोनों को अलग करता है। साथ यदि आप पूछेंगे कि पाक जलडमरू मध्य, तो जो आपका पाक जलडमरू मध्य है भारत व श्रीलंका के मध्य स्थित है। यह आपका MPPSC एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, ये भी आप ध्यान रखिएगा।
जो आपका जिब्राल्टर, जो आपका जिब्राल्टर जल जलडमरू मध्य है, यदि आप इसको पूछेंगे तो यह यूरोप व अफ्रीका, यूरोप एंड अफ्रीका इन दोनों के बीच स्थित है। तो इन चारों जलडमरू जलडमरू मध्य को आप बड़े ध्यान से याद करके रखिएगा, क्योंकि यहाँ से आपके क्वेश्चन बन जाते हैं। एक बार आपका पाक जलडमरू मध्य पूछा जा चुका है, तो इन चारों में से शायद है किसी एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए, तो ऐसे क्वेश्चनों को आप ध्यान से रखिएगा। बात करेंगे हम आगे तो हमारा दस नंबर का क्वेश्चन है, बारमूडा त्रिभुज अवस्थित है। जो आपका बारमूडा त्रिभुज त्रिभुज है वो कहाँ अवस्थित है? और वो अवस्थित है आपका पश्चिमी उत्तरी अटलांटिक महासागर में। डी राइट आंसर आपका हो जाएगा। यदि हम बात करेंगे आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाउन सिंड्रोम एक अनुवांशिक बीमारी है जो होती है, और यह जो डाउन सिंड्रोम है अनुवांशिक बीमारी है, यह होती है गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन के कारण। जैसे कि आपके टोटल 46 गुणसूत्र होते हैं, जिनमें ट्वेंटी सिक्स, सॉरी यहाँ पे आपके हो जाएंगे 46 में आपके 23 और 23, 23 नर और 23 मादा के। यदि इन दोनों में से ना, यदि इन दोनों में से यदि किसी भी, किसी भी एक गुणसूत्र की कमी हो जाएगी तो वो आपको डाउन सिंड्रोम जैसी बीमारी हो जाएगी। साथ ही साथ आपको बता दें कि ये जो आपके 23 और 23 गुणसूत्र हैं, इन्हीं गुणसूत्रों के आधार पर आपका जो होता है ना, तो लिंग का निर्धारण भी होता है, जिनमें आपके 22-22 गुणसूत्र जो होते हैं वो तो विद्यमान रहेंगे। जो आपका यक्स और वाई, यक्स यक्स और यक्स वाई, ये दोनों जो गुणसूत्र हैं, इन्हीं दोनों गुणसूत्रों पे आपके, आपका जो बच्चा है वो लड़का होगा अथवा लड़की होगा, यही दोनों गुणसूत्र डिपेंड करते हैं कि कहा जाए तो इन्हें लिंग निर्धारण करने वाला गुणसूत्र भी कहा जाता है। तो इतनी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। यदि हम बात करेंगे आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीलियम, हीलियम के नाभिक में होता है। जो आपका हीलियम होता है, हीलियम के नाभिक में क्या होता है? अब जो हीलियम का नाभिक होता है ना, इसके नाभिक में होता है दो प्रोटॉन व दो न्यूट्रॉन। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यदि यहाँ पे हम बात करें कि ही, जो हीलियम का नाभिक होता है इसमें दो प्रोटॉन व दो न्यूट्रॉन होते हैं, और नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को परमाणु संख्या, जो ये प्रोटॉन है ना, तो प्रोटॉनों की संख्या को परमाणु संख्या, जबकि जो आपका प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, यदि इन दोनों संख्याओं को जोड़ दें तो यह कहलाता है परमाणु भार।
यदि आपसे पूछ लिया जाए कि परमाणु संख्या यानी एटॉमिक नंबर, या तो आपसे पूछ लिया जाए एटॉमिक वेट, तो इन दोनों में क्या अंतर होता है, तो आपको ध्यान रखना है, यह होता है प्रोटॉनों की संख्या और ये, ये होता है आपका परमाणु जो होता है तो एटॉमिक वेट यानी परमाणु भार यह कहलाएगा आपका, इन दोनों का योग। तो आशा है कि इतनी चीज़ें यहाँ से आपकी क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौद्रिक नीति का नीति का निर्माण भारत में कौन करता है? और इसका जो निर्माण करता है वो करता है RBI, reserve bank of India. इस जो आपकी मौद्रिक नीति होती है इसके निर्माण का जो प्रमुख उद्देश्य होता है वह होता है कि अर्थव्यवस्था के विनिमय स्थिरता, कीमत एवं आर्थिक स्थिरता बनाए रखने के लिए मौद्रिक नीति का निर्माण किया जाता है। जैसे आपने एक शब्द टर्म सुना, सुना होगा, विमुद्रीकरण। मैं इकोनॉमी पढ़ाऊंगा, आपको वहां समझाऊंगा कि आखिर विमुद्रीकरण होता क्या है, विमुद्रीकरण किया क्यों जाता है और करने का प्रमुख कारण क्या होता है, कब कब विमुद्रीकरण किया गया। आगे के क्वेश्चन में बात करें तो गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? यह दिया गया था आपकी पांचवी पंचवर्षीय योजना में। इसमें जो प्रमुख जो प्रमुख तत्व थे आपके पांचवी पंचवर्षीय योजना के, उनमें थे उत्पादक रोजगार के अवसरों का विस्तार करना, दूसरा था सामाजिक कल्याण का विस्तार कार्यक्रम, और तीसरा था आपका एक न्यायपूर्ण कीमत यानी मजदूरी नीति। ध्यान से आप इन सब बातों को सुना कीजिएगा। क्लास में एक भी एक भी बकवास की बात नहीं बताई जाती। एक एक पॉइंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। आप एक एक बात को सुनिएगा तभी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाएगा, क्योंकि बार बार नहीं बोला जा सकता। हाँ, आप जरूर इसको दोबारा सुन सकते हैं। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा 15 नंबर का क्वेश्चन है GATT, G double A T, GATT का तात्पर्य क्या है? और जो गैट का तात्पर्य है general agreement on tariffs and trade, इसका ये तात्पर्य होता है यानी फुल फॉर्म होता है। यदि बात करें कि ये जो गैट समझौता है ना, यह है आपका general agreement on traffic tariff and trade, यह हुआ था तीस, तीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, तीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। और एक जनवरी, एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस को यह लागू हुआ था।
और आगे यह चलकर 12 दिसंबर, 12 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे, 12 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे को इसका अस्तित्व ही खत्म कर दिया गया और इसके स्थान पर ला दिया गया डब्ल्यू टी ओ। डब्ल्यू टी ओ विश्व व्यापार संगठन स्थान में ला दिया गया। तो इतनी जो अभी तक हमने आपसे चर्चाएं की, इनको आशा है कि आप लोग ध्यान से सुने होंगे। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि भोपाल की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था। और जो भोपाल की जामा मस्जिद है इसका निर्माण तो सर्वप्रथम आपको पता होना चाहिए अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में कुदसिया बेगम ने, किसने कराया था? कुदसिया बेगम ने इसका निर्माण करवाया था। यह जो निर्माण है, ये जो, अ, मस्जिद है, यह दिल्ली की जामा मस्जिद के बाद देश की दूसरी सबसे बड़ी मस्जिद है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम का गठ-, गठन कब किया गया? और इसका जो गठन किया गया था वह किया गया था उन्नीस सौ अठहत्तर। उन्नीस सौ अठहत्तर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है डागवाला, डागवाला नामक स्थान का संबंध किस युग से है? और इसका जो संबंध है वह है आपका किस युग से? ताम्रपाषाण युग से, ताम्रपाषाण युग से। यदि आपसे पूछ लिया जाए कि डागवाला, जो डागवाला नामक स्थान है वो मध्य प्रदेश के किस स्थान में स्थित है, तो यह है आपका उज्जैन, उज्जैन में यह स्थित है। बात करेंगे हम 19 नंबर क्वेश्चन की, फुटवेयर डिजाइन और विकास संस्थान कहाँ स्थित है? और यह आपका स्थित है गुना में। अब आपसे इससे डीपली पूछ लिया जाए कि गुना में किस स्थान पर स्थित है, तो गुना का एक स्थान है हरिपुर, गुना के हरिपुर नामक स्थान में यह स्थित है। 20 नंबर क्वेश्चन की बात करें कि आदिनाथ की विशाल मूर्ति किस शहर में स्थापित है? और इनकी जो मूर्ति स्थित है वो है बावन गजा, बावन गजा, ये आपका बावन गजा में स्थित है, यानी बावन गजा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यदि हम बावन गजा की बात करें तो यह जो आपका बड़वानी, जो बड़वानी शहर है, बड़वानी शहर से आठ किलोमीटर, आठ किलोमीटर दूर बावन गजा नामक स्थान पर यह स्थित है, जो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव जी की आदिनाथ की 4 फुट प्रतिमा, कितने फुट? 4 फीट प्रतिमा यहाँ पे स्थित है ऋषभ देव, याद रखिएगा ऋषभ देव। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है चित्र संदेश यानी वीडियो मैसेज निजी इनबॉक्स में कितने दिन रहता है?
ऑप्शन आपके दिए हुए हैं और यह रहता है आपका 30 दिन। दोस्तों आपको बता दें, हर एक बात आपको लिख के नहीं बताई जा सकती, सो आप लोग शब्दों को सुनिए, क्लास में आपको शब्दों को बड़े ध्यान से सुनना पड़ेगा। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन, मैक एड्रेस का साइज क्या होता है? जो आपका मीडिया, जो मीडिया एक्सेस कंट्रोल होता है, इसका साइज कितना होता है, यानी इसका साइज क्या होता है? और इसका साइज होता है 48 बिट, 48 बिट इसका साइज होता है। और इसका जो मूल कार्य होता है संबोधित तंत्र और पैनल एक्सेस प्रदान करना। बात करेंगे हम 23 नंबर क्वेश्चन की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जी you I, ji you आई क्या है? और यह है आपका graphical user interface, graphical user interface, D इसका राइट आंसर हो जाएगा, राइट। जो आप मतलब देखते हैं ना, जैसे ग्राफिकल जो आइकॉन होता है उसको दिखाने का यह प्रमुख कार्य करता है, ये आपको ध्यान रखना है। यदि हम बात करें आगे तो जेटा, जेटा एक है, और जो जेटा है ना, तो यह एक प्रकार का ऑपरेटिंग, यह एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कंप्यूटर में अनुदेशों का वास्तविक क्रियान्वयन होता है, और इसका जो वास्तविक क्रियान्वयन होता है, कार्य होता है, वो होता है A L U, arithmetic logic unit, इसके माध्यम से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, M I P S, M I P S इकाई निम्न में से किसे मापने हेतु प्रयोग करते हैं? और इसका प्रयोग जो किया जाता है वो किया जाता है प्रोसेसर। प्रोसेसर मापने में इसका प्रयोग किया जाता है कि प्रोसेसर की कितनी गति वर्तमान में है। बात करेंगे हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 27 नंबर का क्वेश्चन, उच्च अक्षांश अनुसंधान प्रयोगशाला किस राज्य में स्थित है? और यह आपकी जो स्थित है वो स्थित है गुलमर्ग, गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि green house gas, green house गैसों के उत्सर्जन पर कर लगाने वाला पहला देश कौन सा है? करंट का क्वेश्चन है। अब यहाँ आपके ऑप्शन दिए हुए हैं और आप देखेंगे यह देश आपका हो जाएगा न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तो हमारा 29 नंबर का क्वेश्चन है, इनमें से किस स्थान से महात्मा गांधी का संबंध है?
और जो आपका फिनिक्स आश्रम है ना, फिनिक्स आश्रम से महात्मा गांधी का संबंध था। चूंकि जो फिनिक्स आश्रम है इसकी स्थापना की बात करें तो 1904 में, कब? 1904 में महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में फिनिक्स आश्रम यानी फर्म की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेसो किस देश की मुद्रा है? अब मुद्रा का भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो आपका पेसो है ना, पेसो आपकी क्यूबा, जो आपका क्यूबा है, क्यूबा की यह कहा जाए तो मुद्रा है। अब आप पूछेंगे कि सर जो इसमें चार तीन और ऑप्शन दिए हुए हैं तो आप उनका भी बता दीजिए कि कांगो की क्या मुद्रा है, अल्बेनिया की क्या मुद्रा है और लेबनान की क्या मुद्रा है मुद्रा है। तो यदि बात करें हम कांगो, तो कांगो की जो मुद्रा है वो है फ्रैंक। फ्रैंक आपके कांगो की मुद्रा है। जो आपका जो आपका अल्बानिया है तो अल्बानिया की जो मुद्रा है वो है आपकी लेक। और जो आपका लेबनान है ना, लेबनान की मुद्रा है आपकी पाउंड। तो इन सभी को आप ध्यान से याद करके रखिएगा। बात करेंगे हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फर्स्ट नंबर का, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के तहत निम्न में से किन समाचार पत्रों के विरुद्ध मामले दर्ज किए गए? और यह किया गया था उपरोक्त सभी, जो आपका सोम प्रकाश, भारत मिहिर और ढाका प्रकाश, इन सभी के विरुद्ध यह मामला दर्ज किया गया था। जो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट था वो आया था 1878 में। 1878 में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल के समय यह अधिनियम पारित हुआ था। और बाकी आपने देख लिया कि इनके विरुद्ध क्या किया गया था, इसमें इनके विरुद्ध चलाई गई थी, मामला दर्ज किया गया था। आगे की बात करें तो पत्रकारिता के लिए राज पत्रकारिता के लिए सजा पाने वाले पहले भारतीय थे। और जो पत्रकारिता के लिए सजा पाने वाले पहले भारतीय थे वो थे बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक अंग्रेजों द्वारा कोल्हापुर के महाराजा के प्रति धृष्टता धृष्टता करने पर कड़े शब्दों से इन्होंने निंदा कर दी थी, जिसके कारण इन्हें 1882 में सरकार द्वारा चार माह का चार माह का 1882 में क्या किया गया था, इन्हें सजा दी गई थी। बात करेंगे हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 33 नंबर का। 33 नंबर का क्वेश्चन है, लाल बहादुर शास्त्री द्वारा जय जवान जय किसान का नारा दिया गया था। और इनके द्वारा जो यह नारा दिया गया था जय जवान जय किसान का नारा, यह दिया गया था आपका 1965 में। 1965 में दिया गया था। उस समय 1965 में यदि बात करें तो इंडिया एंड पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान का युद्ध, प्रथम युद्ध चल रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने संविधान में परिवर्तन किया, इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी और इसकी अध्यक्षता जो की थी वो की थी सीबी राघवाचारी ने। सीबी राघवाचारी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। कब की थी? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बीस का जो नागपुर अधिवेशन था, 1920 का जो नागपुर अधिवेशन था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बंसी कौल कालिदास सम्मान का संबंध है। अब जो बंसी कौल कालिदास हैं इसका जो संबंध है वो है रंगकर्मी। जो बंसी कौल थे यह एक रंगकर्मी थे। अब आपसे पूछ लिया जाए कालिदास, कालिदास सम्मान की बात करें तो इसकी शुरुआत की गई थी 1980 से। कब की गई थी? 1980 से इसकी शुरुआत की गई थी। अब आप पूछेंगे कि सर और किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो यह आपके शास्त्रीय संगीत, शास्त्रीय नृत्य, रंगमंच और शास्त्रीय कला हेतु प्रदान किया जाता है। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया था? धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, गुटनिरपेक्षता और अखंडता। तो जो आपका गुटनिरपेक्ष, जो आपका गुटनिरपेक्ष शब्द है ना, इससे संविधान में नहीं जोड़ा गया था। बाकी यदि बयालीसवें संविधान संशोधन की बात करें तो इसे लघु, इसे लघु संविधान की संज्ञा भी प्रदान की गई है। इसे लघु संविधान की संज्ञा भी प्रदान की गई है। इसे आप विशेष तौर पे ध्यान दीजिएगा। यदि हम बात करें 37 नंबर क्वेश्चन की कि भारत एक है, जो भारत एक है वह है राज्यों का संघ। भारत एक राज्यों का संघ है। यह आपका जो आपका आर्टिकल, जो आपका आर्टिकल एक है ना, वह यही कहता है कि भारत राज्यों का संघ है। भारत समझौते या संधि का परिणाम नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। किसी भी राज्य को भारत संघ से अलग होने का अधिकार भी नहीं है। ये चीज़ें आपका जो आर्टिकल एक है ना, भारत राज्यों का संघ है, यह यहाँ पे वर्णित करता है। बात करेंगे हम 38 नंबर क्वेश्चन की, तो हमारा क्वेश्चन है राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय को जो आपके दो सदस्य होते हैं उनका मनोनयन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? और यह किया जाता है आर्टिकल 331, आर्टिकल 331 के तहत राष्ट्रपति को यह आभास हो जाए कि निर्वाचित लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व नहीं है, तब मनोनयन करता है। यदि वर्तमान की बात करें तो professor Richard Shri George Baker 23 जुलाई 2015 से जो आपका मनो, इनका मनोनयन होता है ना, इसके इस समय ये मनोनीत सदस्य हैं।
बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारत अधिनियम, भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे प्रदान की गई थीं? यह शक्तियां प्रदान की गई थीं गवर्नर जनरल को। गवर्नर जनरल को यह शक्तियां प्रदान की गई थीं। यदि बात करें हम वर्तमान में, वर्तमान की यहाँ पे बात करें तो वर्तमान में आपके दो सौ अड़तालीस, दो सौ अड़तालीस अनुच्छेद वर्णित हैं और इसमें केंद्र सरकार में, ये सभी केंद्र सरकार में निहित हैं। बात करेंगे हम 40 नंबर क्वेश्चन की। वह गोपनीय कोड जो कुछ प्रोग्रामों में प्रविष्ट प्रतिबंधित करता है कहलाता है, इसे क्या कहा जाता है? और इसे कहा जाता है पासवर्ड। जैसे आपने बोला ना मोबाइल, आप मोबाइल लिए किसी की और मोबाइल पे आप देखेंगे कि वो पासवर्ड, जैसे आपको इंटर करना है तो वो पासवर्ड डाल रखा है, तो आप देखेंगे वो पासवर्ड, वही चीज़ यहाँ पे पूछी जा रही है कि वो कोई चीज़ गोपनीय करके रख रखा है। अब मोबाइल के अंदर क्या रख रखा है वो जानेगा। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि प्रथम कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे। जो प्रथम कॉमनवेल कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था वो हुआ था हैमिल्टन में। हैमिल्टन में हुआ था। हैमिल्टन आपका कहाँ स्थित है? कनाडा। हैमिल्टन आपका स्थित है कनाडा। और कब हुआ था? 1930 में। 1930 में कहा जाए तो इसका आयोजन हुआ था। प्रथम स्थान की बात करें तो इंग्लैंड, लेकिन भारत इसमें शामिल नहीं हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। भारत यदि आपसे पूछ लिया जाए तो 1934 में जो लंदन में हुआ था ना, उसमें भारत शामिल हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो 2024 में ओलंपिक आयोजित होंगे और 2024 में जो ओलंपिक आयोजित होगा वो होगा पेरिस में। बात करेंगे हम 43 नंबर क्वेश्चन की कि जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करता है? और यह जो व्यवहार करता है वो करता है अवतल लेंस की तरह तरह। यह व्यवहार करता है अवतल लेंस की तरह। किसकी तरह? अवतल लेंस की तरह यह व्यवहार करता है। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तो हमारा 44 नंबर का क्वेश्चन है। इसरो, इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में है और हासन अवस्थित है। और जो आपका हासन अवस्थित है ना, वो आपका अवस्थित है कर्नाटक में। यह इसरो का मास्टर कंट्रोल सुविधा यहाँ पे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व है। कई बार हमने आपसे डिस, डिस्कस किया कि फोटोग्राफी में जो उपयोग किया जाता है वो किया जाता है सिल्वर ब्रोमाइड का। सिल्वर ब्रोमाइड का इसमें उपयोग किया जाता है। जो हमारा 46 नंबर का क्वेश्चन है, सिगरेट लाइटर में प्रयुक्त गैस, जो सिगरेट लाइटर होता है उसमें कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? अब वो की जाती है आपकी ब्यूटेन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है रक्त। रक्त क्या है? और रक्त यदि आपको पता होगा तो रक्त एक संयोजी ऊतक है। रक्त एक संयोजी ऊतक है जो ऑक्सीजन का परिभ्रमण करता है। बात करेंगे हम 48 नंबर क्वेश्चन की, तो भारत में बृहत भारत में बृहत पैमाने पर जूट की खेती किस नदी घाटी क्षेत्र में की जाती है? और प्रत्येक बच्चे को पता होगा कि यह की जाती है हुगली। हुगली नदी क्षेत्र में यह खेती की जाती है। यदि भारत की बात करें जूट उत्पादन में, तो भारत का जो जूट उत्पादन में स्थान है वो है आपका दूसरा। और यदि जो हुगली है, हुगली आपका पश्चिम बंगाल में है, पश्चिम बंगाल की नदी है। और यदि पश्चिम बंगाल की बात करें तो भारत में जूट उत्पादन पर, जूट उत्पादन पर इसका पहला स्थान है। 49 कलमकारी चित्रकला भी भी निर्दिष्ट करती है और यह भी, भी निर्दिष्ट करती है दक्षिण भारत में सूती वस्त्र पर हाथ से की गई चित्रकारी। जिस प्रकार आपकी उत्तर प्रदेश में लखनऊ स्थित चिकन करी वहाँ की प्रसिद्ध है, उसी प्रकार एक आपकी कलमकारी चित्रकला भी प्रसिद्ध है। बात करेंगे हम 50 नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित नेशनल पार्कों में से किस एक की जलवायु उष्णकटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तक परिवर्तित होती है? और इसका राइट आंसर हो जाएगा नामदफा। नामदफा जो आपका कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। नामदफा आपका अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, जो पूर्वी हिमालय उपप्रदेश में अवस्थित है। ये आपका नामदफा अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी हिमालय के नाम, पूर्वी हिमालय के क्षेत्र में। बात करेंगे हम 51 नंबर क्वेश्चन की कि किसे सरसों के पठार उपनाम से भी जाना जाता है? और यह जाना जाता है मध्य भारत के पठार को। मध्य भारत के पठार को सरसों का पठार उपनाम से जाना जाता है। और यदि बात करें मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश के जो प्रमुख जिले आ जाते हैं वो आ जाते हैं, भिंड हो जाएगा आपका, भिंड के बाद आपका मुरैना हो जाएगा, मुरैना के बाद आपका ग्वालियर। ग्वालियर ये क्षेत्र आपके सभी इसमें सम्मिलित हैं। बात करें हम 52 नंबर क्वेश्चन की कि मध्य प्रदेश का रेल सेवा आयोग कहाँ स्थित है? और जो मध्य प्रदेश का रेल, रेल सेवा आयोग है ना, वो अब स्थित है भोपाल में। कहाँ स्थित है? भोपाल में। ये आपको ध्यान रखना है। यदि भोपाल में स्थित हबीबगंज रेलवे स्टेशन की बात करें तो वह भारत देश का पहला प्राइवेट स्टेशन है, ये आपको ध्यान रखना है।
बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा 53 नंबर का क्वेश्चन है, अशोक लेलैंड किस समूह की कंपनी है? अशोका जो, जिसे आप अशोका या अशोक लीलैंड किस समूह की कंपनी है? और यह है आपकी हिंदुजा, यह आपकी हिंदुजा समूह की कंपनी। यदि आपने हिंदुजा का नाम सुना होगा ना, तो आपको बता दें कि जिस प्रकार यह जो हिंदुजा है वो भारत की कंपनी थी, जिस प्रकार भारत में अडानी और अंबानी का नाम चलता है, उसी प्रकार यहाँ के जो भारतीय हैं वो लंदन में रहते हैं और वहाँ पे इनकी बहुत ही यह बड़ी कंपनी है। बात करेंगे हम 54 नंबर क्वेश्चन की, तो हमारा 54 नंबर का क्वेश्चन है, क्वेश्चन है तपोवन और विष्णुगुड़, विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ अवस्थित है? और यह परियोजना आपकी अवस्थित है उत्तराखंड। कहाँ अवस्थित है? उत्तराखंड। उत्तराखंड का एक पिथौरागढ़, एक पिथौरागढ़ नामक स्थान पर यह आपकी परियोजना स्थित है। और यह जो दोनों परियोजना है ना, यह किस नदी पर स्थित है ये भी आपसे पूछा जाए तो यह अब स्थित है अलकनंदा। किस नदी पर? अलकनंदा नदी पर यह दोनों परियोजनाएं अवस्थित हैं। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, विंग कमांडर किस सेना का अंग है? और जो आपका विंग कमांडर है ना, यह वायुसेना का प्रमुख अंग है। बात करेंगे हम 56 नंबर क्वेश्चन की कि एथलीट फुट किसके द्वारा होता है? और जो एथलीट फुट है ना, यह आपका होता है टीनिया पेडिस के द्वारा, टीनिया पेडिस के द्वारा होता है। ये आपको रख, ध्यान रखना है, जो पैरों में त्वचा का जो फटना होता है ना, जिसको ग्रामीण भाषा में ये कहा जाए तो मध्य प्रदेश के रीवा अंचल में इसको कहते हैं कि आपके पैर फट गए हैं या तो आपके पैर में बेवाई आ गई है। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि सुरेश तेंदुलकर समिति का संबंध है, और इनका जो संबंध था वो था आपका गरीब, गरीबी के मापन के लिए यह समिति बनाई गई थी। 58 नंबर का क्वेश्चन है, नागालैंड के गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? और गांधा, नागालैंड के जो गांधी है ना, इस नाम से जाना जाता है नटवर ठक्कर को। नटवर ठक्कर इस क्वेश्चन के राइट आंसर हो जाएंगे। चूंकि जो आपके नटवर ठक्कर है ना, इन्होंने चुचू इमलांग में गांधी आश्रम की स्थापना की थी। बात करेंगे हम आगे तो हमारा 59 नंबर का क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री द्वारा आयुष्मान भारत योजना कहाँ से लॉन्च की गई थी? और यह योजना आपकी लॉन्च की गई थी रांची। रांची जो आपका झारखंड है ना, झारखंड की यह क्या है? राजधानी है। झारखंड की यह राजधानी है, जहां से तेईस सितंबर, तेईस सितंबर दो हज़ार अठा-, दो हज़ार अठारह को यह लॉन्च की गई थी आपकी परियो-, परियोजना प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना। बात करें हम सिक्सटी नंबर क्वेश्चन की कि एस मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित हैं? और जो आपकी ये संबंधित है ना, इनका संबंध है भारोत्तोलन से। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि लैंसडाउन कहाँ स्थित है? और जो आपका लैंसडाउन है ना, यह आपका स्थित है उत्तराखंड में। यदि लैंसडाउन की बात करें तो यह एक पर्वतीय नगर है। क्या है? यह एक पर्वतीय नगर है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान महावीर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? और यह आपका अवस्थित है गोवा। गोवा में यह एक, यह अवस्थित है और यहाँ पे हिरण, चूहा आदि ये जानवर यहाँ पे पाए जाते हैं। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा 63 नंबर का क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री कौन थे? और मध्य प्रदेश के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री थे राजा नरेश चंद्र। राजा नरेश चंद्र इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि एक केवल बारह, यह केवल बारह दिन के लिए मुख्यमंत्री बने थे, वो भी सन की बात करें तो उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ उनहत्तर में ये बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भारत में निम्न में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला है? और यह है आपका सौर शक्ति। सौर शक्ति इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे हम आगे तो हमारा 65 नंबर का क्वेश्चन है, पर्यावरण संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? और यह पारित किया गया था आपका 1986 में। कब किया गया था? 1986 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो पौधों में मुख्य या प्राथमिक पोषक तत्व है, और जो पौधों में मुख्य व प्राथमिक पोषक तत्व है वो होता है आपका एनपीके। जैसे आप देखे होंगे ना, जो किसान होते हैं वो क्या करते हैं, खेत में खाद डालते हैं, वो खाद के रूप में यही तीनों चीज डालते हैं, नाइट्रोजन आपका हो गया, फास्फोरस हो गया और पोटास। जो भी आपकी मिट्टी है, प्रत्येक मिट्टी में इन्हीं ती-, तीनों पोषक तत्वों की कमी होती है और पौधों के लिए यही तीनों पोषक तत्व होने चाहिए। यदि ये तीनों नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों पोषक तत्व पाए जाए ना, तो किसान को कभी भी अपने खेत में खाद नहीं डालनी पड़ेगी, चाहे वो आपका यूरिया हो, चाहे वो आपका डीएपी हो या तो अदर कोई चीज़ें हों। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि निम्न में से ग्रीन हाउस गैस नहीं है।
अब जो आपकी नाइट्रोजन है ना, नाइट्रोजन आपकी ग्रीन हाउस गैस नहीं है, बाकी आपका जलवाष्प, मीथेन और क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड, ये सभी ओजोन गैसें हैं। बात करेंगे हम 68 नंबर क्वेश्चन की कि भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण की, उदारीकरण का अग्रदूत कहा जाता है। और जो भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत कहा जाता है ना, वो कहा जाता है मनमोहन सिंह को। यदि आपको याद होगा तो सन उन्नीस सौ इक्यानवे, सन उन्नीस सौ इक्यानवे की बात है, उस समय भारत के जो वित्त मंत्री थे वो थे आपके डॉक्टर मनमोहन सिंह। उस समय भारत के मुख्यमंत्री थे मनमोहन सिंह और उस समय जो भारत की इकोनॉमी थी, अर्थव्यवस्था थी ना, वो थी तीन ट्रिलियन डॉलर, तीन ट्रिलियन, ट्रिलियन डॉलर थी। सो उस समय आप सोचिए कि इन्होंने इतना अच्छा काम किया था। और वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में लगभग चार सौ, पाँच सौ, चार सौ पैंसठ, शायद चार सौ पैंसठ ट्रिलियन डॉलर के आसपास इकोनॉमी है। फिर भी भारत देश में देखिए कितनी ज़्यादा बेरोजगारी, भुखमरी, ये सभी समस्याएं बनी हुई हैं। तो आप एक तरह से कह सकते हैं ना कि जो डॉक्टर मनमोहन सिंह थे बहुत ही अच्छे अर्थशास्त्री थे। यदि आपको याद हो तो आप यकीन मानिएगा अपनी पूरी लाइफ में जिस प्रकार भारत के दो, दो व्यक्ति ऐसे हुए हैं, ऐसा शासनकाल हुआ है, एक आपके अटल बिहारी वाजपेयी और दूसरे आपके डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। ऐसे महापुरुषों का जिन्होंने दर्शन किया है ना, उनसे बड़ा भाग्यशाली कोई नहीं हो सकता। यदि ये ना होते तो शायद है कि आज भारत में, भारत की स्थिति जो कहा जाए ना, तो भारत इतना समृद्धशाली हो रहा है, एटम बम बना रहा है, न्यूक्लियर बना रहा है, इन्हीं दोनों लोगों की देन है। किसी दिन आपसे डिस्कस करेंगे कि आखिर भारत ने किस प्रकार यह बनाया, आपका जो एटम बम बनाया, किस प्रकार बनाया, कितनी सहयोग किया आपने अटल बिहारी वाजपेयी जी ने और एपीजे अब्दुल कलाम जी ने। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है केलकर स्टॉक फोर्स की सिफारिशों का संबंध किससे है? और इसका जो संबंध है वो है करों से। बायोगैस में मुख्यतः होता है और बायोगैस में जो मुख्यतः होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड एवं मीथेन। सी राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे हम आगे, तो हमारा 71 नंबर का क्वेश्चन है, आवामी लीग राजनीतिक दल है। जो आवामी लीग है वह राजनीतिक दल है बांग्लादेश का। कहाँ का है? बांग्लादेश का यह एक राजनीतिक दल है।
तंजावुर राममूर्ति कौन सा वादक बजाते थे? और ये वादक बजाते थे मृदगम। मृदगम वाद्य यंत्र ये बजाते थे। कहाँ के थे ये आपसे पूछ लिया जाए तो ये थे तमिलनाडु के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड डाटा बुक अथवा रेड लिस्ट से संबंधित संगठन है, और इससे जो संबंधित संबंधित संगठन है वो है आपका I U C N, I U C N. तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा इसका फुल फॉर्म, इसकी स्थापना, साथ ही साथ इसमें कितने प्रकार की लिस्ट जारी करता है। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा 74 नंबर का क्वेश्चन है, Abdullah gold cup dash dash के लिए है। जो आपका अब्दुल्ला गोल्ड कप है ना, यह हॉकी खेल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की नाव की कमान की बागडोर किसके हाथ में थी, हाथ में है? और इसकी जो कमांड होती है वो होती है भारत के प्रधानमंत्री के पास। अब कैसे, यदि आपने कभी देखा होगा जो आपके पीएम होते हैं, पीएम के साथ एक गार्ड होता है, वो गार्ड अपने हाथ में एक ब्लैक कलर का सूटकेस लेके चलता है, वही इसका मेन कंट्रोल कहा जाए तो कंट्रोल पावर उसी सूटकेस में रहता है। तो यदि आप अभी तक ना देखे होंगे तो कभी भी आप देखिएगा कि उनके साथ कभी लेडीज कभी जेंट्स एक ब्लैक कलर का सूटकेस लेके ही चलेंगे, क्योंकि जब प्रधानमंत्री आदेश देंगे तभी आप कोई न्यूक्लियर जो आपका मिसाइल होती है ना उसको आप छोड़ सकते हैं। बात करेंगे हम आगे तो हमारा 76 नंबर का क्वेश्चन है, राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है श्रेष्ठतम श्रेष्ठतम योगदान के लिए, और ये जो दिया जाता है ना वो दिया जाता है स्वच्छ प्रौद्योगिकी एवं विकास में, स्वच्छ प्रौद्योगिकी एवं विकास में। चूंकि ये जो आपका राजीव गांधी पर्यावरण जो आपका पुरस्कार है यह स्टार्ट किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे से। कब से किया गया था? उन्नीस सौ तिरानवे से। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि भारत में सबसे बड़ा जहाज तोड़ने का केंद्र गुजरात में स्थित है। अब गुजरात के किस क्षेत्र में? तो गुजरात का जो अलंग, गुजरात का एक अलंग क्षेत्र है, इस स्थान पर सबसे बड़ा सबसे बड़ा जहाज तोड़ने का केंद्र स्थित है। बात करेंगे हम आगे तो हमारा 78 नंबर का क्वेश्चन है, भारत के किस पूर्व टेनिस खिलाड़ी का हाल ही में निधन हो गया? बहुत very very most important question है यह आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये थे आपके अख्तर अली। अख्तर अली इस क्वेश्चन के राइट आंसर हो जाएंगे। यदि बात करें तो इन्होंने उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ उनसठ से लेके उन्नीस सौ चौंसठ तक भारत के लिए टेनिस खिलाड़ी के रूप में कार्य किया था। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल मंत्री ने किस वर्ष तक भारत को विश्व में पहली प्रदूषण रहित रेलवे बनाने की घोषणा की है?
और यह है आपका 2030, 2030 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 81, 80 नंबर का। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनोवेशन इंडेक्स 2021 की लिस्ट में भारत निम्न में से, निम्न में से किस स्थान पर था? और इसमें जो भारत का स्थान था वो था पचासवां, पचासवें नंबर पर भारत का यह स्थान था। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की कि संविधान के किस अनुच्छेद में स्वायत्त राज्य का निर्माण सूचीबद्ध है? और जो आपका आर्टिकल 244 ए है ना, इसमें उल्लेख किया गया है कि असम के भीतर, असम के भीतर एक स्वायत्त राज्य के निर्माण की मांग की गई थी और इसके लिए केंद्र को एक रेमो रैडम सौंपकर 244 आर्टिकल के तहत इस अनु इसकी मांग की गई थी। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो है ना, ये क्वेश्चन आप ध्यान रखिएगा कि ये जो आर्टिकल 244 ए है, यदि आपसे पूछ लिया जाए कि आर्टिकल 244 ए का संबंध किस राज्य से है, तो असम राज्य से, ये आप ध्यान रखिएगा। किस लिए था वो मैंने आपको बता दिया कि अलग से वो राज्य की मांग कर रहे थे, जिसके लिए आर्टिकल 244 में सूचीबद्ध करके उनको यह आदेश दिया गया। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन, तो हमारा 82 नंबर का क्वेश्चन है, हाल ही में पार्लर का निलंबन हुआ है, इसमें सही कथन चुनें। पार्लर ट्विटर की एक सोशल नेटवर्किंग ऐप है। पार्लर की शुरुआत सुरक्षा विशेषताएं काफ़ी कड़ी है, जिसके कारण इसे प्रतिबंधित किया गया है। कूट आपके दिए हुए हैं और दिए हुए कूट में आपका हो जाएगा केवल एक, केवल एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चूंकि यदि इसमें थोड़ा डिटेल की बात करें तो पार्लर एक सामाजिक नेटवर्क प्लेटफॉर्म है। इस पर हानिकारक और हिंसा भड़काने वाले कंटेंट के लिए पर्याप्त सुरक्षा उपाय नहीं करने का आरोप लगाया गया था। बात करेंगे हम 83 नंबर क्वेश्चन की, तो हमारा 83 नंबर का क्वेश्चन है, इस वर्ष राष्ट्रीय मौसम विज्ञान कॉन्क्लेव का थीम क्या थी? इसकी जो थीम थी वो थी राष्ट्र, राष्ट्र के समावेशी विकास के लिए मेट्रोलॉजी, राइट। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इबोला वैक्सीन बनाने के लिए कौन सा देश जिम्मेदार है? और इबोला वैक्सीन बनाने के लिए जो आपका स्विट्जरलैंड है ना, स्विट्जरलैंड जिम्मेदार है, ये आपको ध्यान रखना है। जो स्विट्जरलैंड है यहाँ पे इबोला वैक्सीन का वैश्विक भंडार बनाया जा रहा है। बात करेंगे हम 85 नंबर क्वेश्चन की, तो हमारा क्वेश्चन है, नौवें संविधान संशोधन द्वारा बेरूबाड़ी राज्य राज्य क्षेत्र निम्न में से किसे सौंपा गया था? यह सौंपा गया था पाकिस्तान को। किसे सौंपा गया था? पाकिस्तान को। जब पाकिस्तान और भारत के बीच उन्नीस सौ अंठावन में, उन्नीस सौ अंठावन में संधि की गई, उस संधि के शर्त के अनुसार बेरूबाड़ी खुलना आदि क्षेत्र पाकिस्तान के लिए दे दिए गए थे। बेरूबाड़ी के साथ एक खुलना भी स्थान है, ध्यान रखिएगा आप। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो पुर्तगाली शासन, पुर्तगाली शासन से स्वतंत्र किस क्षेत्र को दसवें संविधान संशोधन द्वारा संघ शासित प्रदेश में परिवर्तित कर दिया गया था? और यह आपका जो क्षेत्र था ना, यह आपका क्षेत्र था दादर एवं नगर हवेली। दादर एवं नगर हवेली, इसे दादरा एवं नगर हवेली भी कहा जाता है। यदि हम इसके थोड़ा इतिहास की बात करें तो जब आपका उन्नीस सौ चौवन, जब आपका उन्नीस सौ चौवन में पुर्तगाली शासन से स्वतंत्र हो गया यह आपका दादर नगर हवेली, और इसे उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ इकसठ में दसवें संविधान संशोधन द्वारा संघ शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया था। यदि हम बात करें गोवा, गोवा की बात करें तो गोवा व दमन द्वीप को बारहवां, जो बारहवां आपका संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, इसके द्वारा संघ शासित क्षेत्र का दर्जा प्रदान किया गया था। ये आपको ध्यान रखना है। बात करेंगे हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तासी नंबर का क्वेश्चन, निम्न में से किस क्षेत्र में जनता द्वारा चोग्याल का शासन समाप्त करने के पश्चात जनमत की इच्छा जताई थी? और यह आपका जो राज्य था वो था आपका सिक्किम, यह था आपका सिक्किम। इतिहास की बात करें तो आपका छत्तीसवां, छत्तीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था कब हुआ था? 1975 में। इसके द्वारा जो आपका सिक्किम था ना, सिक्किम को बाईसवां, भारत का बाईसवां राज्य यानी बाईसवां संपूर्ण राज्य बना दिया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। और जो सिक्किम है ना, सिक्किम में शासन के प्रावधान के लिए आपका आर्टिकल, आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर चा, आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर चा का विशेष प्रावधान किया गया था। आगे हम बात करें 88 नंबर क्वेश्चन की कि श्री कृष्ण आयोग निम्न में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के निर्माण से संबंधित है? और इसका जो संबंध है वो था आपका तेलंगाना से। यह तेलंगाना की बात करें तो इसका गठन किया गया था 2 जून 2014 को। जब से बना था भारत का यह उस समय था उनतीसवां राज्य, लेकिन वर्तमान में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये भी आप ध्यान रखिएगा। बात करेंगे हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में सुनील अरोड़ा कौन से क्रमांक के मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं? डेली डेली आप पढ़ते हैं सुनील अरोड़ा, सुनील अरोड़ा, लेकिन देखिए ऐसे क्वेश्चन आपसे घुमा के पूछ लिया जाएगा। और ये है ट्वेंटी थ्रीवें नंबर यानी तेईसवें नंबर के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भारतीय संविधान के किस भाग में राज्य लोक सेवा आयोग और संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना का प्रावधान है? और जो आपका चौदहवें, जो आपका चौदहवा है ना, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
यदि हम बात करें तो जो आपका भाग चौदह, भाग चौदह के आर्टिकल जो आपका आर्टिकल 315 से लेके 323 तक इसकी स्थापना का प्रावधान किया गया है। बात करेंगे 91 नंबर क्वेश्चन की, तो हमारा क्वेश्चन है, भारत में नियंत्रक महालेखा परीक्षक निम्नलिखित में से किसकी प्राप्तियों और व्यय का लेखा परीक्षण नहीं करते? यह नहीं करते हैं स्थानीय निकायों का। स्थानीय निकायों यानी आपकी जो ग्राम पंचायत होती है इनकी, राइट। बात करेंगे हम 92 नंबर क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन है नीति आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? जो आपका नीति आयोग है ना, इसकी स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 को। 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी योजना आयोग को हटाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? और इनकी जो नियुक्ति की जाती है वो की जाती है राज्यपाल द्वारा, लेकिन हटाएगा कौन? राष्ट्रपति। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति इसको हटाता है, यही गलती आपसे हो जाती है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि अनुसूचित जनजातियों के कल्याण और विकास के कार्यों को गति देने के लिए एक नए जनजातीय मंत्रालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? और इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ निन्यानवे। उन्नीस सौ निन्यानवे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा 95 नंबर का क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम का नोडल मंत्रालय कौन सा है? और इसका जो नोडल मंत्रालय है वो है कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग। सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा 96 नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सेना के वाहनों को उठाकर ले जाने में सक्षम हेलीकॉप्टर है? और यह आपने पढ़ा होगा ना, तो यह है आपका चिनुक। चिनुक हेलीकॉप्टर है जो अमेरिका द्वारा, अमेरिका द्वारा बोइंग, अमेरिका की एक कंपनी थी बोइंग, इस कंपनी द्वारा इसे बनाया गया था। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस तूफान का संबंध फिलीपींस से है? और ये तीनों, तीनों तूफानों का संबंध आपके फिलीपींस से है। बात करेंगे हम 98 नंबर क्वेश्चन की, तो हमारा 98 नंबर का क्वेश्चन है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा कोरोना वायरस के प्रयासों की निगरानी हेतु निम्न में से कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया? और ये पोर्टल था आपका युक्ति पोर्टल। युक्ति पोर्टल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे यदि होप पोर्टल की बात करें तो प्रवासी मजदूरों को स्वरोजगार के अवसर देने हेतु उत्तराखंड सरकार द्वारा चलाया गया था। यदि गति पोर्टल की बात करें तो परियोजना एवं निर्माण से संबंधित शिकायत हेतु केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्रालय द्वारा चलाया गया था। और इंश्योर पोर्टल की बात करें तो डीबीटी की प्रक्रिया को बेपारदर्शी बनाने हेतु नाबार्ड द्वारा यह चलाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो पासेक्स 2020 संयुक्त सैन्य अभ्यास संबंधित है और इसका जो संबंध है वो है आपका भारत एवं रूस से। भारत एवं रूस इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ये जो सैन्य अभ्यास हुआ था ना, वो हुआ था हिंद महासागर में, पूर्वी हिंद महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जनसंख्या का महाविभा-, महाविभाजक वर्ष माना जाता है 2021 को। 2021 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। सो दोस्तों, हमने यहाँ पे आपके लिए टोटल 100 क्वेश्चन कवर किए। ये 100 क्वेश्चन आपको आशा है कि पसंद आएंगे। यदि आपको पसंद आए तो आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ अपना व्यक्तित्व इस प्रकार विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सदैव सुरक्षित महसूस करें। इस पहल को आप विशेष तौर पे ध्यान दीजिएगा और अन्य लोगों को भी इसे समझाने की कोशिश कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए जय हिंद।